Hey guys, welcome back. आज मैं फिर से आपके लिए एक client transformation story लेके आ गई हूँ, साथ में उनका full day diet plan. Guys, सिर्फ 5 Months में 30 Kgs वज़न घटाई है और ये एक ग्रेट अचीवमेंट है उनके लिए। और आप लोग भी बहुत दिन से वेट कर रहे थे इनका diet plan देखने के लिए, तो आज मैं आपके लिए इनका फुल डे मील प्लान और transformation story दोनों एक ही साथ लेके आ गई हूँ। और ये जो डाइट आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, ये उनका 10 टू 15 डेज़ का डाइट है, जिसे फॉलो करके उनको सबसे अच्छा रिजल्ट मिला था।
Everyone, my name is Priya and I am from Dhanbad, Jharkhand. Mm, I uh, joined Rimi the, the last September 7th, I think. Yes, it's been 3.5 months कि मैं उनके साथ हूँ। Uh, जब मैंने स्टार्ट किया था उनके साथ जर्नी, वो एक्चुअली uh, जुलाई से था, क्योंकि मैंने जुलाई में आई वॉज 94 Kgs और अ मेजर PCOD patient, piles constipation की पेशेंट थी मैं। तो मैंने रैंडम यूट्यूब में उनका कोई डाइट पिक किया था and with that diet I almost lost 11 Kgs in 2 months. Then weight stuck हो गया। और uh, अगर आप एक weight loss जर्नी पे हो तो dedication, patience is the key, जो ये दोनों वर्ड मेरे लाइफ के डिक्शनरी में नहीं था। एंड मैंने ये सारे वर्ड्स का मतलब सीखा एंड मैंने ये सारे वर्ड्स को अपने लाइफ में इंक्लूड किया just because of this beautiful positive person. Rimi di is like, वो मेंटर कम, वो एक इतनी पॉजिटिव इंसान है जो उनमें भर भर के पॉजिटिविटी है, जो कि आपको हमेशा मोटिवेट करती है कि no, you can do it, you have to do it. So this is how my journey started with her and this is 3.5 months and more 3 kgs to go. The journey is fabulous. और अभी my menstrual cycles are like totally on date, 28 days में मेंस्ट्रुअल साइकिल रेगुलेट होती है। And the most important thing जो uh, मुझे उनको ज्वाइन करने से हुआ है कि वेट लूज, इंच लॉस तो हुआ ही है, but I was on a laxative for the last 1 year. मतलब मैं विदाउट लैक्सेटिव मैं वॉशरूम नहीं जा पाती थी, कभी भी नहीं। मैं लैक्सेटिव यूज़ करके ही मॉर्निंग में वॉशरूम जाती थी एंड फ्रेशन अप होती थी। और आज uh, ये मतलब like it's being so proud that that particular angel is in my life कि मैं मतलब लाइक मैंने लैक्सेटिव को छोड़े हुए साढ़े तीन महीने हो गए और मैं बिल्कुल नेचुरल वे में वॉशरूम जाती हूँ, जो मेरे लाइफ के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है। So this is all about Rimi di. More 3 Kgs, 3 to 4 Kgs मेरे आइडल वेट को रीच करने पे है। एंड मोर ओवर weight loss के साथ you can see my skin मतलब लाइक फ्लॉलेस।
तो चलिए देखते हैं वो diet plan में क्या-क्या ली थी। सुबह उठ के सबसे पहले खाली पेट में ये रेड डिटॉक्स टी लेती थी।
ये चाय बनाने के लिए डेढ़ सौ एम एल पानी को उबलने के लिए रखना है। उसमें हाफ टी स्पून ग्रेटेड या फिर चॉप्ड जिंजर डालना है, वन फोर्थ टी स्पून अजवाइन डालना है और इसको दो से तीन मिनट उबालना है। फिर इसको कप में छान लेना है और वन इंच का एक बीटरूट को थोड़ा सा ग्रेट कर लेना है, लाइक वन टेबलस्पून के जैसा बीटरूट होना चाहिए। और इसका जो जूस है उसको निकाल के ये चाय में दो चम्मच जूस ऐड करना है। गाइज़, ये जो रेड डिटॉक्स टी है ना, ये हमारे हेल्थ, हेयर और स्किन तीनों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, तो इसे ज़रूर कंज्यूम करें। गाइज़, ये चाय का और भी कई सारे बेनिफिट्स हैं, मैं ऑलरेडी अपने INSTAGRAM पे शेयर कर चुकी हूँ। आप चाहो तो वहाँ से देख सकते हो, मेरे पेज को फॉलो कर सकते हो। वहाँ पे मैं छोटे-छोटे वीडियोस और कई सारे अपडेट्स डालती रहती हूँ। और इसे आपको सुबह सिप सिप करके पीना है। नेक्स्ट, ब्रेकफास्ट में वो ज़्यादातर इन ऑप्शंस में से लेती थी। पहला ऑप्शन बेसन चीला और ग्रीन चटनी, एक से दो बेसन चीला ग्रीन चटनी के साथ लेती थी। सेकंड ऑप्शन में दो हार्ड बॉइल्ड एग्स साथ में एक एप्पल लेती थी। और ये जो ऑप्शंस मैं आपको बता रही हूँ ये कभी कभार अल्टरनेट करके भी लेती थी या फिर सेम ब्रेकफास्ट भी दो तीन दिन लगातार लेती थी। और third option oats paneer gravy लेती थी। ये एक डिलीशियस और क्विक रेसिपी है, फटाक से इसे बना सकते हो। और इसको बनाना बहुत ही आसान है, बस सात से दस मिनट के अंदर ये बन जाएगा। तो कुकिंग करने में बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा, उल्टा आपको एक लाजवाब रेसिपी मिल जाएगा। तो इसको ज़रूर ट्राई करो। इसके लिए मैं 50 ग्राम मूंग दाल को अच्छे से वॉश करके सोक करके रख दी थी और इसको फिर से वॉश करके डाल दूंगी और 50 ग्राम Oats डाल दूंगी, थोड़ा सा पिंक सॉल्ट डाल दूंगी, पानी डाल दूंगी और इसको दो सीटी लगा दूंगी। तो ये सीटी लगाने के बाद कुछ ऐसा हो जाएगा। नेक्स्ट हाफ टी स्पून से वन टीस्पून के जैसा ऑयल डालूंगी, बहुत ही कम, और इसमें थोड़ा सा जीरा और एक सूखी लाल मिर्च डाल दूंगी। दो तीन सेकेंड भून लूँगी। फिर इसमें रफली चॉप किया हुआ प्याज डाल दूंगी। थोड़ा बड़ा बड़ा चंक्स रखेंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा, तो ज़्यादा चॉप करने की ज़रूरत नहीं है। फिर इसमें एक टमाटर डाल दूंगी। सब सारी चीज़ों को बस एक मिनट के लिए सौटे कर दूंगी। अब मैं इसमें हंड्रेड ग्राम्स ऑफ पनीर डाल दे रही हूँ और अकॉर्डिंगली थोड़ा सा पिंक सॉल्ट और हल्दी पाउडर डाल दूंगी और इसको थर्टी मिनट्स के लिए सौटे करूँगी। फिर जो सीटी लगा हुआ दाल और Oats था उसको डाल के थोड़ी देर पका लूँगी, just two to three minute. If you want you can also add boiled soya chunks और boiled chickpeas into this gravy instead of paneer, and this meal will become super rich in protein. अगर ये आप अपने लंच में लेंगे तो it will keep you full for longer time, it gets digested slowly, and apart from protein this meal is also rich in iron, calcium, magnesium. Also I have added oats over here, so this meal contains powerful fiber called beta glucan which boosts our heart health, regulates blood sugar level, reduces the risk of type 2 diabetes and also stimulates our immune system. Breakfast के 30 मिनट बाद एक कप ग्रीन टी लेती थी।
नेक्स्ट मिड मॉर्निंग में ये फैट कटर जूस लेती थी, जो कि weight loss, inch loss, belly fat loss और एक ग्लोइंग स्किन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है।
गाइस, विंटर में जैसे सीजनल वेजिटेबल्स लेना बहुत ही बेनिफिशियल है, वैसे जूस भी लेना बहुत ही ज़रूरी होता है। ये हमारे स्किन, हेयर, हेल्थ तीनों ही अच्छा करता है। तो इसके लिए मैं एक इंच का एक जिंजर डाल दिया और इसमें पालक के पत्ते डाल दूंगी ढेर सारा, और इसको ब्लेंड करके इसको छान के भी ले सकते हैं या फिर आप ऐसे भी ले सकते हैं। इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड करना है। गाइस, प्रीवियस वीडियो में मैं आपसे शेयर की थी कैरेट एंड एप्पल की जूस। इस बार आपको लेना है पालक की जूस। ऐसे मिड मॉर्निंग में आपको वीकली जूस को भी बदलते रहना है। और ये देखिए, इसको ब्लेंड करके ग्लास में निकाल लेना है। इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देना है, मिक्स कर लेना है। इसको बिना छाने कंज्यूम करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है।
नेक्स्ट लंच। गाइस, लंच वो थोड़ा लाइट करती थी, डिनर थोड़ा हेवी करती थी। ये उनका चॉइस है, आप अपने हिसाब से ऑल्टरनेट कर सकते हो। लंच में ज़्यादातर वो चिकपी सलाद लेती थी या फिर ग्रिल्ड चिकन और ढेर सारा सलाद लेती थी, या फिर कभी कभार टोफू का सलाद भी लेती थी। और सलाद को बिल्कुल नॉर्मल तरीके से बनाना है, जैसे कि खीरा, गाजर, टमाटर, प्याज, लेट्यूस, जो जो आपके पास अवेलेबल है सारा कुछ डाल सकते हो। साथ में थोड़ा सा lemon juice, black pepper powder, pink salt mix करके बस सिंपल तरीके से ये वाला सलाद लेना है, एक बोल भर के। लंच के 30 मिनट बाद अगेन एक कप ग्रीन टी लेती थी, एक चम्मच लेमन जूस डाल के। नेक्स्ट इवनिंग स्नैक में सिंपल एक कप ब्लैक टी लेती थी विदाउट शुगर। शुगर वो अपने डाइट में बिल्कुल नहीं लेती थी। और उसके साथ स्प्राउट्स का सलाद लेती थी, कभी-कभी सॉटेड स्प्राउट्स लेती थी, एकदम कम ऑयल में सॉटे करके उसमें थोड़ा सा बेल पेपर्स, ब्रोकोली डाल के सॉटे करती थी। बहुत टेस्टी लगता है ये वाला, आप ट्राई ज़रूर करो। और साथ में थोड़ा सा लेमन जूस ऐड करने से और टेस्टी बन जाता है। या फिर बॉयल चना सलाद भी लेती थी। And the last meal of the day dinner, जो कि सात से साढ़े सात बजे के बीच में वो कंप्लीट करती थी, क्योंकि डिनर थोड़ा हैवी करती थी, जितना जल्दी हो सके वो डिनर अपना कंप्लीट कर लेती थी। और डिनर में ज़्यादातर इन ऑप्शंस में से लेती थी। पहला option brown rice upma with lots of vegetables, उसके साथ टोफू या फिर कभी कभार चिकन डालती थी, एक बोल भर के लेती थी। सेकेंड ऑप्शन में एक कटोरी कुक्ड Brown Rice, साथ में ढेर सारा स्टीम्ड वेजिटेबल्स या फिर बहुत कम ऑयल में कुक किया हुआ वेजिटेबल्स लेती थी, एक कटोरी भर के। साथ में ग्रिल्ड चिकन या फिर ग्रिल्ड फिश, कभी कभार ग्रिल्ड टोफू भी लेती थी। गाइज, उन्हें पीसीओडी था, इसीलिए वो पनीर बहुत कम यूज़ करती थी अपने डाइट में, ज़्यादातर टोफू या फिर सोया चंक्स लेती थी। एंड नेक्स्ट थर्ड ऑप्शन में एक से दो मल्टीग्रेन चपाती, साथ में एक कटोरी भर के सीजनल वेजेस दाल या फिर बहुत कम ऑयल में बना के सोया करी भी लेती थी। और मैं आपसे सीजनल वेजिटेबल्स दाल का रेसिपी शेयर कर रही हूँ। जब जो वेजिटेबल्स उनके पास अवेलेबल रहता था सीजन में, वही दाल के ये वाला दाल बनाती थी। बनाने का प्रोसेस यही था, जिसे मल्टीग्रेन चपाती के साथ लेती थी। इसे बनाने के लिए दो मेन इंग्रेडिएंट्स हमें लगेगा, एक है येलो मूंग दाल और एक है फ्लैटन बीन्स। और इसे बनाने के लिए मैं वन टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल डाल दिया। आप ऑलिव ऑयल या फिर कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं।
और इसमें मैं वन टीस्पून के जैसा पाँच फोरन डाली हूँ। यह है फाइव स्पाइस मिक्स। इसमें फेनल सीड रहता है, मेथी सीड रहता है, कलौंजी रहता है, जीरा रहता है और साथ में मैं यहाँ पे दो तेजपत्ता और दो सूखी लाल मिर्च डाल दिया। बस इसको टेन टू ट्वेंटी सेकेंड्स के लिए भून लेना है ताकि स्पाइसेस से एक अच्छा खुशबू निकाल आए। उसके बाद हम यहाँ पे फ्लैटन बीन्स डाल देंगे ढेर सारा। और इस रेसिपी में कुछ एक्स्ट्रा स्पाइसेस हम यूज़ नहीं करेंगे, इसमें थोड़ा सा पिंक सॉल्ट और हल्दी पाउडर डालेंगे बस। इससे ये वाला रेसिपी बहुत टेस्टी बन जाएगा, आप ट्राई ज़रूर करें। Flatten bean is a good source of vitamin A, K and folate. Even इसमें थोड़ा बहुत प्रोटीन्स भी पाया जाता है। Flatten beans are one of the healthiest vegetable for our heart. It boost our heart health by reducing the iron deficiencies. और इसमें मौजूद विटामिन बी एंड फोलेट हमारे ब्लड सेल को प्रमोट करते हैं, एनर्जी को बूस्ट करते हैं और हमारे ब्रेन को भी हेल्दी रखते हैं। एक छोटी कटोरी कुक किया हुआ फ्लैटन बीन्स में 13 ग्राम्स ऑफ प्रोटीन रहता है और 9 ग्राम्स ऑफ फाइबर, और इसमें कैलोरी बहुत ही कम रहते हैं। A diet rich in protein and fiber may improve feeling of fullness, which may result in lower calorie intake and helps in weight loss. As you can see, after adding the basic masalas, I am just stirring it for few minutes, like 2 to 3 minutes, not more than that. And this is the soaked moong dal, yellow moong dal. तो इसको मैं पूरा रात भिगो के रख दी थी, आप एक से दो घंटा भिगोने से भी चलेगा। I have used 100 gram of raw moong dal and approximately 300 grams of flattened beans. This vegetable I am making for 2 to 3 person. If you are making for yourself only, then you can adjust the quantity and portion according to your requirement. So guys, आप देख सकते हो मैं सारी चीज़ों को एक साथ में मिला के 2-3 मिनट के लिए ढक दिया था। मैं इसको प्रेशर कुकर में नहीं बनाऊंगी, आप चाहो तो प्रेशर कुकर में पानी डाल के एक सीटी लगा सकते हो और भी जल्दी पक जाएगा। मेरा दाल पूरा रात भीगा हुआ था तो ये ऐसे ही सॉफ्ट हो जाएगा, तो मैं इसमें पानी ऐड कर दूंगी। मैं गर्म पानी यूज़ कर रही हूँ। As we all know, yellow moong dal is high in protein और अगर आप weight loss डाइट में प्रोटीन रिच फूड ऐड करेंगे तो ये आपको जल्दी वज़न घटाने में मदद करेगा। इसके साथ येलो मूंग दाल डाइजेशन में मदद करता है, ब्लड सर्कुलेशन को बूस्ट करता है, हार्ट हेल्थ को इम्प्रूव करता है and it is rich in potassium and iron. It is low in fat and rich in B complex vitamins and calcium.
और बस 10 टू 15 मिनट्स में ये वेजिटेबल्स दाल बिल्कुल तैयार है। लास्ट में चॉप किया हुआ धनिया पत्ता ज़रूर डालें। And last bed time drink में सोने से आधा से एक घंटा पहले फिर से एक कप रेड डिटॉक्स टी लेती थी। सो गाइस, आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के अपडेट पाने के लिए। कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए हेल्दी खाएं और स्वस्थ रहें।